Hi guys welcome to my channel once again so friends आप सभी को पता होगा कि इंडियन मार्केट में आईकू कंपनी ने अपने Z7 smartphone को लॉन्च कर दिया है, जो कि आज सेल के लिए भी अवेलेबल हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, इस स्मार्टफोन को कंपनी ने चाइनीज मार्केट में भी लॉन्च किया है। लेकिन दोस्तों चाइनीज मार्केट में यह स्मार्टफोन अलग फीचर्स के साथ लॉन्च किया गया है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो दोस्तों, यह एक चाइनीज वीडियो होने वाला है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये है हमारे पास iQOO Z7 smartphone का बॉक्स, जो कि ब्लैक कलर के साथ आता है। इसके ऊपर आपको iQOO की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। चलिए दोस्तों, बॉक्स को कर लेते हैं ओपन। तो दोस्तों, बॉक्स को ओपन करने के लिए सबसे पहले इसकी प्लास्टिक रैप को हटा देते हैं। चलिए दोस्तों, अब इस बॉक्स को कर लेते हैं ओपन। बॉक्स को ओपन करते ही सबसे पहले हमें देखने को मिलता है iQOO Z7 5G smartphone, जो कि ब्लू कलर एडिशन है। चलिए दोस्तों, इस स्मार्टफोन को निकालते हैं इस प्लास्टिक रैप से बाहर। और दोस्तों, अगर बात की जाए स्मार्टफोन के लुक और इसके डिजाइन की, तो दोस्तों यह स्मार्टफोन काफी बढ़िया लुक डिजाइन के साथ आता है। इस स्मार्टफोन का लुक और इसका डिजाइन लगभग iQOO Z6 smartphone के जैसा है। हालांकि दोस्तों, इसके अंदर भी आपको सेंटर पंच होल कटआउट वाली फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलती है। तो दोस्तों, आगे अगर बॉक्स में देखा जाए तो दोस्तों, इस बॉक्स के अंदर आगे देखने को मिलता है एक ट्रांसपेरेंट बैक केस और इस बॉक्स के अंदर आपको आगे देखने को मिल जाता है एक 120 वाट का फास्ट चार्जर, जो कि आता है USB type C to C cable के साथ। अगर दोस्तों स्मार्टफोन के ऊपर की साइड देखा जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको एक noise cancellation mic, air eye blaster और एक 3.5 mm ऑडियो जैक देखने को मिल जाता है। और इस स्मार्टफोन के साइड में आपको दोस्तों दो वॉल्यूम रोकर और एक पावर बटन देखने को मिल जाता है। और इस स्मार्टफोन के पावर बटन के ऊपर ही आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिलता है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं इस स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में। दोस्तों, अगर बात की जाए स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको कंपनी ने iQOO Z6 smartphone की तरह ही 6.64 इंच की full H D L C D display provide कराई है, जो कि सेंटर पंच होल कटआउट के साथ आती है। और इसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों, डिस्प्ले के मामले में तो यह स्मार्टफोन बढ़िया है। इसके अंदर भी आपको अब की बार कंपनी ने फुल साइज की बड़ी डिस्प्ले प्रोवाइड कराई है। लेकिन दोस्तों, इसके अंदर आपको एमोलेड पैनल देखने को नहीं मिलता और इसके अंदर आपको दोस्तों 650 नीट्स पीक ब्राइटनेस का ही सपोर्ट देखने को मिलता है। तो दोस्तों, डिस्प्ले की क्वालिटी इतनी ज्यादा अच्छी नहीं है। हालांकि दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको बढ़िया डिस्प्ले एक्सपीरियंस मिलने वाला है और स्मार्टफोन की डिस्प्ले को आप अलग अलग मोड में एडजस्ट भी कर सकते हैं। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन के वेरिएंट के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफोन को कंपनी ने मार्केट में आठ जीबी और बारह जीबी रैम के दो वेरिएंट में उतारा है, जिसके साथ आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी और दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों, मार्केट में स्मार्टफोन आपको दो अलग अलग वेरिएंट में देखने को मिलता है। चलिए दोस्तों, अब बात करेंगे इस स्मार्टफोन के सबसे खास फीचर इसके प्रोसेसर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इस स्मार्टफोन में आपको ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ स्नैपड्रैगन सात सौ बयासी जी का चिपसेट देखने को मिलता है और यह स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करता है।
तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने अब की बार स्नैपड्रैगन का एक बढ़िया और अच्छा latest powerful 5G chipset provide कराया है, जिससे दोस्तों यह स्मार्टफोन आपको जबरदस्त गेमिंग परफॉर्मेंस देने वाला है। और इसके साथ ही दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको ड्यूअल 5G कनेक्टिविटी का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यह स्मार्टफोन आपको बढ़िया और अच्छा स्मूथ गेमिंग एक्सपीरियंस भी देने वाला है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कैमरा सेंसर इतने ज्यादा बढ़िया देखने को नहीं मिलते, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर भी आपको 64 मेगापिक्सल 2 मेगापिक्सल का ड्यूअल रियर कैमरा सेंसर देखने को मिलता है और इसके साथ इसके अंदर आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा मिल जाता है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने कैमरा सेंसर बिल्कुल भी बढ़िया नहीं प्रोवाइड कराए हैं, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर आपको भले ही ड्यूअल कैमरा सेंसर प्रोवाइड कराए हैं, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको शायद कंपनी 50 मेगापिक्सल के सोनी का कैमरा सेंसर प्रोवाइड करा सकती थी, जिसकी पिक्चर्स क्वालिटी काफी बढ़िया होती है। लेकिन दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन से भी आप ठीक ठाक पिक्चर्स को कैप्चर कर पाएंगे। और दोस्तों अगर इस स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने 120 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पाँच हज़ार एमएच की पावरफुल बैटरी प्रोवाइड कराई है, जिससे दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको बढ़िया और अच्छा लॉन्ग पावर बैकअप देने वाला है और आपका स्मार्टफोन बहुत ही फास्ट चार्ज होगा। तो दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको लगभग बढ़िया ही फीचर्स मिलते हैं, लेकिन दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर कंपनी कैमरा सेंसर ज्यादा बढ़िया प्रोवाइड करा सकती थी। बाकी दोस्तों अगर इस स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का शुरुआती वेरिएंट इंडियन मार्केट के हिसाब से लगभग उन्नीस हजार रुपये में चाइनीज मार्केट में लॉन्च किया गया है। और दोस्तों इंडियन मार्केट में स्मार्टफोन शायद iQOO Z7 Pro smartphone के नाम से लॉन्च हो सकता है। तो दोस्तों आपको यह स्मार्टफोन कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।